अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं 8.3 का सम नंबर फोर। तो फोर में इंफॉर्मेशन कुछ इस तरह है, tan A is equal to cot B, और हमें प्रूव क्या करना है, प्रूव करना है A plus B is equal to ninety. तो आप बोलोगे सर अभी कैसे इसमें आगे बढ़ेंगे, तो सबसे पहले तो हम स्टार्ट करते हैं, तो लिखते हैं सबसे पहला, तो आप बोलोगे सर लिखो tan ninety minus A is equal to cot A. Same way आप बोलोगे सर इसकी जगह कॉट 90 माइनस ए, तो आप बोलोगे सर टेन ए। तो हमारे में टेन ए दिया हुआ है तो हम डायरेक्ट लिख देंगे यहाँ पे कॉट 90 माइनस ए, और यहाँ लिखेंगे कॉट बी। कॉट और कॉट को कंपेयर करेंगे तो बचेगा 90 minus A is equal to B. आप बोलोगे सर हमें चाहिए ए प्लस बी, तो आपको अरेंज करना है 90 is equal to A plus B. ये हो गया हमारा सम नंबर फोर का आंसर। अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं sum number five. Sum number five में गिवन डेटा क्या है, तो आप बोलोगे sec four A is equal to sec A minus twenty. तो आपने लिखना शुरू करना है सबसे पहले कि sec four A is equal to cosec A minus twenty. तो हम ऐसा लिख सकते हैं, तो आप बोलोगे sec 90 minus A is equal to cosec A, और से अभी हम लिखेंगे इसका अलग cosec 90 minus A is equal to, तो आप बोलोगे सर कॉसेक लिखा है तो यहाँ लिखना पड़ेगा सेक ए, और हम इसको हमारे में इंफॉर्मेशन इस तरह दी है सेक फोर ए, तो आप बोलोगे सर यहाँ लिखो cosec 90 minus four A, 90 minus four A, तो आप यहाँ लिखोगे सीधा cosec 90 minus four A is equal to cosec A minus twenty. Cosec और कॉसेक को कंपेयर करेंगे तो आप बोलोगे सर वो चला जाएगा, तो बचेगा क्या 90 minus four A is equal to A plus A minus twenty. 90 plus twenty is equal to A plus four A, hundred and ten, तो ये आएगा five A, hundred and ten divide by five is equal to A. तो आप बोलोगे सर ए होगा 22, जो हमारा फाइनल आंसर ले आएगा। आई होप कि आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा।